टाशी दिलेक और नमस्कार। सबसे पहले मैं Tibettv की ओर से हमारे सभी दर्शकों और भारत के सभी देशवासियों को दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएं। हैप्पी दीपावली। Tibettv के हिंदी प्रसारण में स्वागत है। Tibettv के साप्ताहिक हिंदी समाचार में हम दर्शकों को परम पावन Dalai Lama, वर्तमान तिब्बत की परिस्थिति, निर्वासन में तिब्बत तथा तिब्बत मुक्ति साधना के संदर्भ में वैश्विक कार्यक्रमों का जानकारी उपलब्ध कराते हैं। आपके साथ मैं हूं तेंजिन पेलजोर। देखिए इस सप्ताह के प्रमुख खबर। परम पावन Dalai Lama जी ने चित्त प्राचीन भारतीय बौद्ध साहित्य में विज्ञान एवं दर्शन नामक पुस्तक का विमोचन किया। परम पावन Dalai Lama जी की जलवायु परिवर्तन पर शीघ्र कार्रवाई की अपील। परम पावन Dalai Lama जी का दक्षिण कोरिया के राजधानी सियोल में आयोजित 15वें अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध सम्मेलन पर संदेश। परम पावन Dalai Lama जी ने बिहार विधानसभा चुनाव में श्री नीतीश कुमार और राष्ट्रीय लोकतांत्रिक गठबंधन की जीत पर बधाई दी। परम पावन Dalai Lama जी ने संयुक्त राज्य अमेरिका के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बाइडेन को बधाई दी। Sikyong डॉक्टर Lobsang Sangay और निर्वासित तिब्बती संसद के अध्यक्ष श्री पेमा जुंगने ने अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन और उपराष्ट्रपति कमला हैरिस को दी बधाई। भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता श्री शांता कुमार ने परम पावन Dalai Lama जी को भारत रत्न से सम्मानित करने की मांग की। स्विस तिब्बत कार्यालय द्वारा आयोजित तीसरे जिनेवा फोरम में Sikyong डॉक्टर Lobsang Sangay का संबोधन। विश्व एनआरआई सामाजिक एवं सांस्कृतिक संघ ने तिब्बत मुक्ति आंदोलन का समर्थन किया। अब सुनिए समाचार विस्तार से। आज सुबह परम पावन Dalai Lama जी ने Dharamsala स्थित अपने आवास से वीडियो लिंक के माध्यम से चित्त प्राचीन भारतीय बौद्ध साहित्य में विज्ञान एवं दर्शन अंक 2 नामक पुस्तक का विमोचन किया है। शुरुआत में इस पुस्तक के प्रकाशक wisdom publication के मुख्य कार्यकारी अधिकारी Shri Daniel Aitken ने परम पावन Dalai Lama जी तथा सभी प्रतिभागियों का स्वागत किया था।
Known in Tibetan as Tsenri Kundu. Here at this book launch, I'm delighted to like to begin by thanking you for gracing us with your presence today. It's such an honor and privilege for us to share time with you.
इस अवसर पर विस्कॉन्सिन मेडिसिन विश्वविद्यालय में स्वस्थ मन की जांच केंद्र के माध्यम से विचारशील मानविकी संस्था में प्रतिष्ठित चेयरमैन जॉन ड्यून तथा माइंड एंड लाइफ इंस्टीट्यूट के बोर्ड चेयर थुप्तेन जिम्बा ने पुस्तक के बारे में संक्षिप्त में बताया। अपने संबोधन में परम पावन Dalai Lama जी ने कहा कि वह धार्मिक सद्भाव को बढ़ावा देता है, क्योंकि विभिन्न धार्मिक परंपराओं में ज्ञान दर्शन की अंतर होने के बावजूद सभी धर्म करुणा, प्रेम, शांति, सहनशीलता तथा क्षमा का पाठ सिखाता है। उन्होंने कहा कि भगवान बुद्ध ने अपने श्रद्धालुओं को उनके शिक्षा को आस्था और विश्वास की जगह जांच और विश्लेषण के साथ अध्ययन करने की सलाह दिया है। गत 11 नवंबर 2020 को परम पावन Dalai Lama जी ने चैनल 4 न्यूज़ के साथ ऑनलाइन साक्षात्कार के दौरान जलवायु परिवर्तन के संबंध में तत्काल कार्रवाई की अपील की है।
It is our duty, clear, uh, global warming, the big nation
अपने संबोधन में परम पावन Dalai Lama जी ने ग्लोबल वार्मिंग पर सचेत करते हुए कहा कि इससे सभी नदियों सूख जाएंगी और दुनिया की छत अर्थात तिब्बत, जिस पर अरबों लोग पानी के लिए निर्भर करते हैं, वह अफगानिस्तान की तरह सूख जाएंगी।
should pay about the ecology. I hope you see those big nations who spend a lot of money for weapon, war, I think now turn.
उन्होंने ग्लासगो में आयोजित होने वाले कॉप 26 संयुक्त राष्ट्र जलवायु सम्मेलन में भाग लेने वाले विश्व नेताओं से पेरिस जलवायु समझौता पर कार्य करने की अपेक्षा जताई है। उन्होंने कहा कि संयुक्त राष्ट्र को इस विषय पर सक्रिय भूमिका निभाने की जरूरत है और बड़े देशों को पर्यावरण संरक्षण में ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है।
It is our duty, make clear uh, the global warming, the big nations uh, you should pay more attention about the ecology. Uh, I hope you see those big nations who spend a lot of money for weapon, war, I think now turn their sort of resources should be the preservation of climate project.
इसी रविवार को परम पावन Dalai Lama जी ने 15वें अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध सम्मेलन में दक्षिण कोरिया के धार्मिक गुरुओं तथा बौद्ध श्रद्धालुओं को ऑनलाइन संबोधित किया था। अपने संबोधन में परम पावन Dalai Lama जी ने कहा कि पूर्व में बौद्ध धर्म का एशियाई देशों में प्रचलन था। आज के समय बौद्ध धर्म पश्चिम देशों में भी व्यापक रूप से फैला हुआ है। अब वैज्ञानिक क्षेत्र में शोध के लिए बौद्ध सिद्धांतों का अध्ययन एवं प्रयोग किया जा रहा है।
उन्होंने कहा कि वह सभी धर्मों का सम्मान करते हैं, क्योंकि सभी धर्म मानवता की मदद करते हैं।
ཤེས ལ ཡ། སྐད ཆ སངས རྒྱས པའི ཆོས པ ཡིན ནའི མིན ནའི གང ལྟར
फिर भी भारत के प्राचीन नालंदा परंपरा पर आधारित बौद्ध धर्म तर्क और दृष्टिकोण के अध्ययन में ज्यादा प्रभावी है।
ལྷག པར དུ ཡང ཆོས ཀྱི ལྟ གྲུབ སྐོར ཨ ནི ཚད མ རིག པའི སྐོར ལ ཡ ནང ཡོད ས འཛམ བུ གླིང ནུབ ཕྱོགས ནས ཤེས ཡོན།
कोरिया, जापान, चीन और मंगोलिया इसके रक्षक हैं। गत 11 नवंबर 2020 को बिहार विधानसभा चुनाव परिणाम की घोषणा होने पर परम पावन Dalai Lama जी ने मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार को एक पत्र लिखकर बिहार चुनाव में राष्ट्रीय लोकतांत्रिक गठबंधन की जीत के लिए बधाई दी। अपने संदेश में उन्होंने कहा कि वह श्री नीतीश कुमार की मित्रता का सराहना करते हैं। उन्होंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा प्राचीन भारतीय ज्ञान के नालंदा परंपरा को पुनर्जीवित करने में समर्थन तथा उनके इन प्रयासों में बढ़ावा एवं प्रोत्साहन देने के लिए आभार प्रकट किया है। उन्होंने विश्वास व्यक्त किया है कि नीतीश कुमार के नेतृत्व में बिहार सरकार लोगों की आकांक्षाओं तथा आशाओं को पूरा करने में सफल होंगी। साथ ही Sikyong डॉक्टर Lobsang Sangay और निर्वासित तिब्बती संसद के अध्यक्ष श्री पेमा जुंगने ने केंद्रीय तिब्बती प्रशासन और तिब्बती लोगों की ओर से श्री नीतीश कुमार तथा राष्ट्रीय लोकतांत्रिक गठबंधन को बिहार में चुनावी जीत के लिए बधाई दी है। परम पावन Dalai Lama जी ने अपने एक पत्र में संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बाइडेन को राष्ट्रपति चुनाव में विजय पर बधाई दी है। अपने संदेश में परम पावन Dalai Lama जी ने कहा कि मैं लंबे समय से अमेरिका का प्रशंसक रहा हूं। यह देश स्वतंत्रता का अग्रसारण, लोकतंत्र, धार्मिक स्वतंत्रता और विधि नियम में प्रखर रूप से प्रतिष्ठित है। उन्होंने उपराष्ट्रपति पद पर एक महिला कमला हैरिस को चुनने के लिए अमेरिका की जनता की सराहना की है। उन्होंने जो बाइडेन द्वारा कांग्रेस के सदस्यता के दौरान तथा पिछले प्रशासन में तिब्बती लोगों के लिए समर्थन और विशेष रूप से इस साल सितंबर में तिब्बत के समर्थन में बयान देने के लिए आभार प्रकट किया है।
इसी प्रकार Sikyong डॉक्टर Lobsang Sangay और निर्वासित तिब्बती संसद के अध्यक्ष श्री पेमा जुंगने ने अमेरिका के 2020 राष्ट्रपति चुनाव में नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बाइडेन और उपराष्ट्रपति कमला हैरिस को चुनावी जीत की बधाई दी है। अपने संदेश में डॉक्टर Sangay ने अमेरिका सरकार और लोगों द्वारा तिब्बत मुद्दे के लिए पिछले कई दशकों से समर्थन देने के लिए आभार प्रकट किया है। उन्होंने राष्ट्रपति जो बाइडेन द्वारा तिब्बत के आध्यात्मिक गुरु और विश्व शांति के अग्रदूत परम पावन Dalai Lama जी के साथ मिलने की बयान की सराहना की। गत 9 नवंबर 2020 से एक सप्ताह के लिए स्विट्जरलैंड स्थित तिब्बत कार्यालय द्वारा तीसरे जिनेवा फोरम का ऑनलाइन के माध्यम से आयोजन किया गया था। इस साल की जिनेवा फोरम का शीर्षक है धार्मिक आज़ादी पर चीनी नीति का वैश्विक प्रभाव। फोरम के उद्घाटन पैनल में केंद्रीय तिब्बती प्रशासन के Sikyong डॉक्टर Lobsang Sangay, Switzerland राष्ट्रीय परिषद के सदस्य रेगुला रेट्स, इटली सांसद रॉबर्ट रैम्पी, चेक गणराज्य के सांसद फ्रांटिसेक कोपरीवा, जर्मन सांसद माइकल ब्रांड, ऑस्ट्रिया नगर पालिकाओं संघ के महापौर एल्फ्रेड रिडेल, स्विस तिब्बत कार्यालय के प्रतिनिधि श्री छिमी रिंगजिंग आदि मुख्य रूप से शामिल थे।
Wanted Normally in Buddhism,
इस अवसर पर तिब्बत कार्यालय के प्रतिनिधि श्री छिमी रिंगजिंग ने परम पावन Dalai Lama जी का संदेश प्रस्तुत किया था।
By this urgent need, we consider it of utmost.
अपने उद्घाटन संबोधन में Sikyong डॉक्टर Sangay ने कहा कि चीनी शासन न केवल तिब्बतियों के लिए खतरा बना हुआ है, बल्कि पूरे विश्व के लिए एक बड़ी चुनौती और खतरा बना हुआ है।
Where you know we be meeting in person, uh, giving each other and uh, you know we will get uh, China and Chinese leadership because of their interests.
यहाँ तक कि चीन मानवाधिकार की अपनी परिभाषा को संयुक्त राष्ट्र में थोपने का हर प्रयास कर रहा है।
Some actually believe uh, that China and or the Chinese government or Communist Party will do more good uh, than bad.
उन्होंने कहा कि चीनी शासन में धार्मिक आज़ादी का नामो निशान नहीं है।
And they look at Tibet and said, okay, Tibet is acceptable.
उन्होंने कहा कि तिब्बत के अंदर धार्मिक आज़ादी पर प्रतिबंध इसका सही उदाहरण है।
Uh, we can, uh, you know, overlook this and take it to China. Diplomacy.
Bharatiya Janata party के वरिष्ठ नेता एवं हिमाचल के पूर्व मुख्यमंत्री श्री शांता कुमार ने भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी को एक पत्र लिखकर तिब्बत के आध्यात्मिक गुरु और शांति के अग्रदूत परम पावन Dalai Lama जी को भारत रत्न से सम्मानित करने का अनुरोध किया है।
उन्होंने कहा कि परम पावन Dalai Lama जी को विश्व के कई देशों ने सर्वोच्च पुरस्कारों और उपाधि से सम्मानित किया है। उन्हें विश्व शांति के लिए नोबेल शांति पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। उन्होंने कहा कि Dalai Lama विश्व में सबसे अधिक सम्मानित आध्यात्मिक गुरु है और वे भारत को अपना गुरु मानते हैं। उन्होंने प्रधानमंत्री से तिब्बत के प्रश्न को संयुक्त राष्ट्र में उठाने का अनुरोध किया है। इसी महीने भारत के राजधानी दिल्ली में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के विश्व विभाग संगठन विश्व एनआरआई सामाजिक एवं सांस्कृतिक संघ ने तिब्बत मुक्ति आंदोलन के समर्थन तथा चीनी कम्युनिस्ट शासन के विरोध में विशाल प्रदर्शन का आयोजन किया था। यह प्रदर्शन दिल्ली के कमला नगर घंटाघर पर 100 से अधिक कार्यकर्ताओं के उपस्थिति में हुआ था। ध्यान देने की बात है कि चीन से फैली कोरोना महामारी के कारण ऐसे सार्वजनिक प्रदर्शनों में भारी भीड़ की शामिल होने पर पाबंदी है। इस दौरान प्रदर्शनकारियों ने तिब्बत को आज़ाद करो, कैलाश मानसरोवर को मुक्त करो, ड्रैगन चीन तिब्बत छोड़ो, तिब्बत की आज़ादी भारत की सुरक्षा जैसे नारे के साथ चीनी साम्राज्यवाद का विरोध किया था। इस प्रदर्शन में दिल्ली स्थित विभिन्न तिब्बती संगठनों ने भी भाग लिया है। इसी के साथ आज का खबर यही समाप्त होती है। अगले हफ्ता हम फिर मिलेंगे। मुझे दीजिए आज्ञा। नमस्कार।